2024 लोकसभा चुनाव करीब है, ऐसे में तमाम पार्टियाँ तैयारियाँ करती हुई नजर आ रही हैं। हमारे साथ बात करने के लिए जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व कैबिनेट मंत्री बाबू सिंह कुशवाहा मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। बाबूजी, स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद भैया।
बाबूजी, आपकी चौथे चरण की जो यात्रा थी, संपूर्ण भागीदारी यात्रा, वो पूरी हो चुकी है, जनसमर्थन भी देखने को मिला। किस रणनीति के साथ आगे बढ़ रहे हैं?
देखिए, हम लोगों का जो प्लान है इस बात पर ज़्यादा केंद्रित है कि हमारे जो गरीब और कमज़ोर लोग हैं, पिछड़े हैं, दलित हैं, आदिवासी हैं, अकलियत हैं, उनकी गणना हो जाए, सबकी जाति जनगणना हो जाए और जाति जनगणना के बाद जिस समाज वर्ग की जितनी आबादी है उस आबादी के हिसाब से उसे हर जगह हिस्सा मिल जाए, चाहे सरकारी नौकरियाँ, प्राइवेट, जल जंगल ज़मीन, ठेका पट्टे, व्यापार, सब जगह जिसकी जितनी आबादी है उसको उस समय उस जगह पर हिस्सा मिल जाए। ये हमारी यात्रा का मकसद है। और एक समान शिक्षा पद्धति हो, चाहे वो गरीब का बेटा हो चाहे अमीर का बेटा हो, एक से आठ तक की पढ़ाई सबकी एक तरह का होना चाहिए। बड़े आदमी का बच्चा है, हमारा कोई विरोध नहीं, वो कॉन्वेंट में पढ़े, एसी में बैठ के पढ़े, कूलर में बैठ के पढ़े, सोफे में बैठ के पढ़े। गरीब है बच्चा, वो स्टूल में बैठ के पढ़ ले, गर्मी में बेचारा बैठ जाएगा, लेकिन पाठ्यक्रम एक हो, किताब एक तरह की हो, ताकि उस बच्चे के अंदर ये हीन भावना न रहे कि मैं हिंदी मीडियम का पढ़ा हूँ, ये कॉन्वेंट का पढ़ा है, इंग्लिश मीडियम का पढ़ा है, तो ये भावना न रहे। एक से आठ तक की एक समान शिक्षा होनी चाहिए। जो कॉन्वेंट में वही प्राथमिक विद्यालय में, जो प्राथमिक विद्यालय में वही कॉन्वेंट में हो। अब कॉन्वेंट का बच्चा कंप्यूटर में पढ़ रहा है, प्राइमरी के बच्चे को कुछ आता नहीं है। प्राइमरी में गरीब का, किसान का, मजदूर का बच्चा पढ़ता है, अकलियत का बच्चा पढ़ता है। तो एक समान शिक्षा पद्धति हो, ताकि जब बच्चे का सब्जेक्ट बदले, बच्चे डॉक्टर इंजीनियर बनना चाहते हैं तो वो अलग बात है, वो अपना अपना सब्जेक्ट चुन लेते हैं, लेकिन एक से आठ तक की पढ़ाई एक तरह की होनी चाहिए। यह है हमारी यात्रा का मकसद। और यात्रा का मकसद साथ में ये भी है कि ये काम जो हम कह रहे हैं, भागीदारी की बात, जाति जनगणना की बात, ये गवर्नमेंट करती है। एक समान शिक्षा पद्धति भी गवर्नमेंट करेगी। और ये गवर्नमेंटें जो हमने बनाई, इन्होंने किया नहीं। तो पहले तो लोगों को हमारे ये पता चले कि ये हमारे हित की बात है, ये होना चाहिए। और गवर्नमेंट करती है, जिस गवर्नमेंट को हमने बनाया इसने किया नहीं, तो इसको बदल के जो ये करे उसको जिताना है। उसके सामने विकल्प देते हैं कि आपके सामने जन अधिकार पार्टी है, आपको लगता है कि ये पार्टी हमारे लिए कह रही है तो करेगी, तो आप इसको आगे लाइए, इसको जिताइए, इसको जिता के लोकसभा भेजिए। लोग सहमत हो रहे हैं। अब थोड़ा समय लग रहा है, कितना सहमत हो रहे हैं लोग, लेकिन हम जहाँ पहुँच पा रहे हैं बड़े पैमाने पर लोग तैयार हो रहे हैं।
बाबूजी, एक सवाल और रहेगा। अभी राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा चल रही है, कांग्रेस की यात्रा मणिपुर से शुरू हुई है, वो लखनऊ होते हुए कानपुर पहुंची, वहां पे जन अधिकार पार्टी के कार्यकर्ता झंडों के साथ मौजूद थे, स्वागत करा। क्या गठबंधन हो गया है कांग्रेस पार्टी से?
नहीं, हमारा कोई गठबंधन नहीं हुआ कांग्रेस पार्टी से। स्वागत इस बात के लिए किया है, ए, हमारे साथी हैं रामकरण कश्यप जी और जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव रामकरण वो श्री अजीत प्रताप जी और हमारे यूथ बैंक के अध्यक्ष हैं पंकज मणि विश्वकर्मा जी, राष्ट्रीय सचिव हैं योगेंद्र शाह जी। वो इस बात के लिए स्वागत किए हैं कि वो जाति जनगणना की बात कह रहे हैं। जो हम कह रहे हैं जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, हिस्सेदारी की बात कह रहे हैं, सबके हक हकूक़ की बात कह रहे हैं। कांग्रेस ने पहली बार ये बात की है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष श्रीमान राहुल गांधी जी ने कांग्रेस में ये पहली बार बात कही गई है। तो लगता है कि अगर कांग्रेस कह रही है तो उस पर अमल करेगी। तो इस बात के लिए स्वागत है कि आपने हमारी बात को उठाया, आपने रखा। हम छोटी पार्टी हैं, हमारी बात मीडिया में नहीं जाती। वो बड़ी पार्टी है, जब वो कहती हैं तो सभी चैनलों में जाती। इस बात के लिए उनको धन्यवाद दिया गया, शुक्रिया अदा किया गया। गठबंधन की कोई बात नहीं है अभी।
एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल रहेगा, किसान आंदोलन चल रहा है, 700 से ज़्यादा किसानों की जान चली गई है। अभी टीकरी और शंभू बॉर्डर पे किसान और पुलिस के जवानों के बीच झड़प हुई जिसमें दो किसान शहीद हो गए। कैसे देखते हैं इन चीज़ों को?
नहीं, मैंने आपको बताया कि किसानों की मांग जायज़ है, उनके मुकदमे वापस होना चाहिए, एमएफसी पर गारंटी दी जाना चाहिए। हम किसानों की इस लड़ाई में किसान भाइयों के साथ हैं, हर तरह से उनके साथ हैं। हम भी किसान हैं, हम किसान की पीड़ा और दर्द को जानते हैं। जो उस उनकी मांग है वो बिल्कुल जायज़ है। जो कानून बने थे तीन, वो बिल्कुल गलत बने थे। इस देश के किसी भी आदमी के हित में नहीं थे सिवाय कुछ बिजनेसमैन के। वो कानून वापस भी हुए, लेकिन जब सात आठ सौ लोगों की जान ले ली गई तब वापस हुए। और एमएफसी पे गारंटी मांग रहे हैं किसान तो देना चाहिए सरकार को। जब हम चौदह लाख करोड़ पंद्रह लाख करोड़ रुपया कर्जा कुछ लोगों का माफ़ कर सकते हैं, तो इतने किसान हैं हमारे देश के, उनके लिए कुछ भी हम सेक्रीफाइस कर सकते हैं। तो हमें उनकी मांगों को मानना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया बाबूजी बात करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारे साथ बात करने के लिए जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व कैबिनेट मंत्री बाबू सिंह कुशवाहा मौजूद थे। Limra News के लिए।